हम पढ़ रहे थे प्लस वन के लिए फिजिक्स में मैथमेटिक्स टूल तो फिजिक्स में मैथमेटिक्स टूल की बहुत ही मैथपुन है कोई भी हम डेरिवेशन करते हैं या कोई फॉर्मला ड्राइव करते हैं तो उसके लिए हमें मैथ की आफ सकता होती है मैस के फॉर्मूलों के आफ सकता होती है नीमों के आफ सकता होती है इसलिए हमें क्लास ये फिजिक्स का पार्ट सुरू करने से पहले हमें मैथमेटिक्स की जानकरी होने चाहिए जो हमारे फिजिक्स में काम आएगी तो हमने पिछले बाग में पढ़ा था लेक्टर वन में कि जो हमारी अलजेब्रा सुत्तर है वो हमारे काम आते हैं मैथमेट्री चूल में वो मैथपूर्ण फॉर्मुले देखे थे वो इसके बाद हमने देखा था दिविपद दिग हाथ समीकन के बारे में देखा किस प्रकार हल होती है तो यह हमारे फिजिक्स में बहती मैथपूर्ण अब आज का जो टोपिक है वो है दिविपद पर में एक मैथपूर्ण टोपिक है बहुत ही जब तक आप के पास फिजिक्स है दिविपद पर में y पाऊटे है तो इसको क्या लिखते है एक्स की पाऊटे है प्लस y गी पाऊटे अब एसे यह चल गाया अब एक्स की ।क्स प्लस ओंस केर स्कृ और को किस प्रेकर लिखते हैं इस की उल्सकेर पलस 2 kय प्लस Y इसी प्रकार X प्लस Y Q प्राबर X G Q प्लस 3X स्केर Y प्लस 3X 1 Y स्केर प्लस Y G Q ये तो हमने देख लिया कि किस प्रकार ये हमें एक काम आ गए X प्लस Y इसी दो गाते हैं कितने गाते हैं एक है पद कितने प्राब्त होएं दो पद कितने दो गात कितने एक यहां पर कितनी गात है दो तो यहां पर पद कितनी है तेन पद पराप्त होते हैं यहां गात कितनी है च्यार तेन गात है तो यहां पद कितनी है हल करने पर पद की सिंख्या च्यार इसी प्रकार हम क्या किसको हल करना चाहते हैं इसको फॉर्मूल इसकी X प्लस Y इसका फॉर्मुला हम निकालेंगे तो यहां गात अन है पद की जो पद की सिंख्या होगी अन प्लस एक यह हमें पदा चल गए इन में जो पद होंगे यह न है क्या एक पुरुणाक नंबर है नौनाक संक्यानी अन का मान है वो माइनस में प्लस में कुछ भी हो सकता है एक दो तीन च्यार माइनस जैसे माइनस तीन दो एक जिरो एक दो तीन च्यार ऐसी डिजिश कुछ भी हो सकता है यहां भी प्रू तो यह है हमें पत्ता चल ल कहा इसके लिए पत्त की सिंख्या N पलस A होगी यह हमें पत्ता चल ल के अब यह देखिए परतेख पत्त में इसकी गाद कितनी एक है तो प्तेख पत्ता क्या है जो एक है सबकी योग इसमें इसकी गात दो है इसमें वाई की गात दो है लेकर इसमें एक्स वाई में क्या एक एक्स की गात एक वाई की तोटल गात क्या होगी उस पत्द की गात के समान होगी अथाथ इसके प्रतेक पत्द की गात है वो क्या होगी अन होगी अगर जहां Y की गात 0 है तो उसके साथ X होगा वो अन होगा पर तेक पद किस रूप में लिखा जाएगा X Y की रूप में लिखा जाएगा जहां पर Y की गात कुछ M होगी इसकी गात अन होगी यहां पी क्यू लिख सकते हैं और क्यूं जहांई का मान क्या होगा जीरों से लेकर का तक होगा इन ने छाहए यह बढ़ रही है नपर क्या थी जीरो थी लेकिन अब अगले पद में X की गात गटकर 1 हो गई इसे अगले पद में 0 हो गई इसी प्रकार हम इसमें करेंगी और इस पद में क्या X की गात कितनी 3 थी Y गात 0 है इसमें X की 2 हो गई इसमें X की 1 हो गई इसमें 0 हो गई इसमें क्या थी Y की 0 1, 2, 3 ये इस परकार बढ़ती रहेगा तो हमें इसको सोलो करना है तो पहले ये ही फोर्मूला लगेगा और दूसरी बात या पहला जो पद है और अंतिर पद है उनके जो गुणाग है वो बिल्कुल समाल आएंगे ये जब सोलो करेंगे इसको सोल करेंगे तो ये समाल आएंगे और किसके बराबर होंगे जितनी गात है उतने तो इसको हम किस प्रकार लिखेंगे XC power N प्लस N XC power N आ गया और XC power N माइनस एक वागी पाउर गात एक तो निच्चे क्या जाएगा 1 फ़क्रोरिल फ़क्रोरिल के बार में भी हम पढ़ेंगे ये जो दिवपद पर में है हमारे ट्वेल्थ की जो इलेंथ की जो मैथमेटिक्स है उसमें इन्सियाल्टी का पूरा चैप्र है बिल्कुल सारी डिटेल दुदारा दी गई है अगर आपको यहां नहीं समझ में आता तो मैध में आपको बूर्थ ये डिटेल्स है तो आपको वहां पर बिल्कुल समझ माजाएगे यहां सिर्फ इसको याद रिखने का उदेश है ये X पलस Y की गातन किस परका सोलेशन करते है एक दो जगे काम आएगा तो ये पहला पद होगा दूसरा पद क्या हैगा अन माइनस वन टू फेक्टरोरियल दो फेक्टरोरियल आजाएगा दूसरा पद X पावर दो अन Y पाथ दो टोटल कितनी होगी दुनों को जोड़ेंगे अन आजाएगा इसे प्रकार चलता रहेगा अन तीम पद से पहले के अन अन माइनस एक अन माइनस एक आगया अन माइनस दो इस प्रकार चलता चलता रहेगा दो आजाएगा यहां पर दो आगया यहां तीन आगया अब क्या आएगा नीचे N-1 यहां X की गात कितनी आज़ेगी 1 Y की गात N-1 अब अंतीम पद है उसमें क्या आएगी पतल पर्थम पद की गात X है तो यह इसका परकार करे solution हो गया, अब factorial का क्या मतबल हो, n factorial का मतबल n minus 1 n minus 2 2, 3, 2, 1 जितना मान है उस संख्याओं को लेकर एक से लेकर उसे शुरू करते थे तो दो factorial का मतबल है कि एक से लेकर दो factorial संख्याओं को अलगातर गुणा करते तीन factorial का मतबल है 1, 2, 3, यानि इसका मतबल 2 गया, इसका मतबल 6 हो गया 4 factorial का मतबल क्या हो जाएगा कि 1 into 2 into 3 into 4, यानि 24 हो जाएगा, इस प्रकार 5 factorial 1, 2, 3, 4, 5, यानि 120 और 5 factorial को किस प्रकार लिख सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5 5 आजाएगा 5, ये क्या हो जाएगा 4 factorial into 5 इस प्रकार लिख सकते हैं ये सब है, factorial का मान गयाद कर सकते हैं, यहाँ पर अनिका मान कितना है मान लीजी, 2 है, तो इसका मान 2 हो जाएगा, ये काम आएगा भी नहीं, ये इसमें रखेंगे अनिका मान 2, 2, 2, 2 ये नहीं आएगा, एकी बात है इसका मान एक आजएगा, ये अगले बातुर काम ने येगे तो ये सब चलता रहेगा तो ये तद्र्विगाद का एक व्यापक समीकल्न पर्मिय, व्यापक समीकना है इस पर्मिय को हम महत में सोलो भी करते हैं, ड्राइव भी करते हैं तो गनितियाक्में सिदामद्वार इसको सिद भी किया जाता है तो एक इसका जो हमारे फिजिक्स में जो दिग आत्पर में खूल होती है वो होती है एक प्लस एक्स की पाउर अन यहां एक्स क्या एक रियल संख्या हो सकती है मां सकते हैं रियल संख्या भी हो सकती है तो यह इसको किस प्रकार करेंगे यहां पर क्या है इस सुद्र में एक्स के इस्तान पर एक है यक के इस्तान पर उसको क्या क्या करेंगे एक आ जा七ए कपहले क्योंकि A की गात N अब N फैक्टॉरियल आजाएगा A की गात N है तो A की आएगा X की गात X की गात की रूप में बड़ता जिस परकार Y की गात यहाँ 0 थी तो Y की गात बढ़ रही है और A का कितना भी की जी क्याएगा A तो इस प्रकार x-y गाद बढ़ती रहेगी एक factorial दो बार आएगा तो दो factorial आजाएगा यहाँ पर अब यहाँ पर क्या है x-y square आजाएगा plus n, n-1, n-2 क्या जाएगा तेन factorial x-y power 3 इस प्रकार यह क्या है x-y power n तक चलता रहे यह इसका एक क्या है दीपद पर में यह इसकी क्या होगई दीपद पर में जहाँ factorial का मतवल तो हमें पता ही चल गया है कि क्या है factorial लेकिन क्या है जहाँ पर x, यहाँ पर क्या है x का जो magnitude है वो x से कम है मांग सकते हैं यह minus में भी हो चाहिए plus में हो x अगर 1 से छोटा है मसले x का magnitude तो क्या होता है यह 1 से छोटा है तो कोई भी छोटी संख्या है मान लीजिए 1 है, 1 की कोई भी गात बटाते रहेंगे, 1 की गात बटाएं 1 कितनी भी करें 1 की गात, 1 करी, तो भी 1 2 करी, तो भी 1 ठीं के तो और य데 मीः और नहीं पड़ता अब 18.2 टीन के तो वह बी इस हदिक आईगा जिस प्रकार क्या है 2 की गात एक की दो आया लेकिन 3 कि किषुए थ्ज हराया मतलल बढ़ रहा है इसमें गात बढ़ने से क्या हरा पेण यह परिणाम बढ़ता है अब अब जो छोटी सिंख्या है जैसे एक बटे दो है इसकी गात की क्या की एक की तो क्या ही एक बटे दो आई अब एक बटे दो गी गात स्केर की तो क्या ही एक बटे च्यार इसको क्या लेगते पॉइंट पांच इसको क्या लेगते पॉइंट पांच इसको क्या लेगते पॉइ क्या है एक्स का मान क्या बहुत ही बहुत ही छोटा है यह तो छोटा है तो एक्स की जो उस्तम गात है वहां पर क्या होगा उस्तम गात जहां पर एक्स की उस्तम गात होगी वह पद क्या हो जाएंगे सुने हो जाएंगे जैसे यह पद मान सकते सुने हो जाएगा यह भी पद स सुने हो जाएगा लग-बक कर दो क्या है इस का प्रिबवित ही कम है कम बहुत इक है तो एक पॉइंटों में जा हो जाएगी तो इसका मान भी इसको भी नगर ने मानते हैं इसको भी नगर ने मानते हैं क्या मानते हैं क्या मानते हैं तो यहां पर जो आएगा क्या आएगा इसको लगबग एक प्लस अन एक्स के रूप में लिखते हैं यह तो हमारा हो गया इसका मान फॉर्मूला द्विगा क्रूप से हमारी यही पर में काम आईगी जब एक्स का माना में छोटा करना हुआ दिखता है कि दो ही पद में हमारा स्टेप हो या तीन पद जब आसक हो तीन पद तक ले सकते हैं स्केर तक ले सकते हैं जब हमें तीन चार कदों के आ सकता तो तो क्यूब तक ले सकते हैं ये चलता रहता है इस परकार अब बात करते हैं कैस परकार हमारी ये फॉर्मला है ये जो फॉर्मला हमारा जो यूज होता है कि जो पर्थवी अर्थ है अर्थ के जो उपर है अर्थ हमारी परतवी परतवी है उस पर जो गुर्ट वाखे शुन यानि तवरण होता है वो क्या होता है जी जो हमने पड़ा है जी जिसका मोहा नो पॉयंट आठ एक मेटर मेटर परती सेकंड इनिवर्स सकेर वरग नो पॉइंट आठ एक मिटर परती सेकंड स्केर तो ये हमारा हो गया अब जैसे जैसे हम उपर जाएंगे वाई मुडले परत्वी की स्टैसे तो क्या है गुर्तव आक्षन बल क्या होता है जी का मान क्या कम होने लगता है एक फुर्मॉली के रुर्ण किस परकार कम होता है ये हमारा जो ग्रे वेटी चैप्र है गुर्तव आक्षन बल या गुर्तव आक्षन तो उसमें हम इसका जिकर करेंगे लेकिन हमें क्या दे रखा एक फॉर्मूला दे रखा है कि क्या फॉर्मूला है G- जो परत्वी की स्टेप पर अच उन्चाई पर क्या है गुर्तवाक्षन बल के कार्ण उत्वन जो तवरन है वो किस परकार है G, R के ब्राबर R प्लस अच ये में दे रखा है और बता रखा है कि जो अच है वो भोती छुट कम है आपसे R क्या है अच तो वह उन्चाई है जिस पर क्या तवरन G- परत्वी की स्टेश से अच उन्चाई पर तवरन है G- अब अच आई क्या है वो क्या है परत्वी की तरिज्या है परत्वी की तरिज्या बहुत ही अधिक है तो यह जो उन्चाई है वो प्रिष्म की तिर्जे से बहुत ही कम है तो इसका मत्वल क्या हुआ अच लेंस दन लेंस दन अर अच भाग दे दिया एक आर का तो क्या जाएगा एक से अच अपोन आर एक से छोटा है अब यहाँ पर क्या दे किस परकार लिख सकते हैं इसको जी यह सभी पर की गाज स्केर है तो एक साथ लिख सकते हैं आर प्लस अच इसके अब इस आर का भाग दे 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 दूनों तरफ निचे और उप है क्या हैगा जी डैस जी इसके आर का वाग उपर देंगे तो एक आजएग आर का भाग इसमें देंगे तो आर आजएग अच बटा आर अब यह देखिए किस परकार है एक बटे एक स्केर तो इसको किस परकार लिख सकते हैं माइनस एक स्केर तो इसको भी हम इस परकार लिख सकते हैं एक स्केर की बात ही किस प्रकार लिखेंगे जी एक प्लस अच अपॉन आर गात कितने हैं जी माइनिस दो अब जो हमने फॉर्मूला पढ़ा था कि इसमें क्या है एक प्लस एक्स एन लगबग एक प्लस एन एक्स यह है जा एक्स क्या हो एक से बहुत सोटा तो यह यही हमारे लगाएंगे यहां प्रण का मान क्या है दो दो जी क्या है जी पहला क्या है एक है अन का मान क्या है माइनिस दो और अच्छ आर अब जी डैस का क्या वेल्यू आजेगी जी एक माइनिस टू अच्छ आर अब यह वेल्यू है क्या होगी एक से क्या होगी कम होगी यह पूरी वेल्यू क्या होगी एक से कम तो एक से कम है तो इस जी डैस का मान क्या होगा जी से क्या होगा का माने उपर जाने से प्रत्व किस्ता है दरातल से उपर जाने पर हमें क्या होगा गुर्त वाक्षन बल कम होगा यह हम ड्राइड करेंगे तब हमारा काम आया कि किस परकारी है कि दीपत पर में हमारे फिजिक्स में काम आती ये देखा फुरूला देखा, ड्राइट किया अब दरातले की गराए में जाएंगे तब ये ऐसा ही फुरूला आएगा गुर्टवाक्षन बलेगा गटेगा तो ये सब है एक चीज गुर्टवाक्षन के लिए सब चीजे क्या गुर्टवाक्षन के लिए है कि किस पुरकादी पत्पर्मे का यूज करना है तो ये सब चीज हमें mathematics हमारे हमको आने चाहिए physics में इसलिए physics का chapter शुरू करने से पहले में mathematics tool के बारे में पढ़ना आती आफसक है और आगे के जो topic है वो अगले lecture में बढ़ेंगे